हेलो, गुड मॉरिंग दोस्तों, इंडियन पॉलिटी के 11th लेक्चर में आपका श्वागत हैं, आज की लेक्चर में हम राष्टरपति की जो एक तो पार्डन पाउर है, इनकी छमादान की सकती है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे, और कुछ एक पॉइंट ओर रह गयते हैं हमारी union executive के बारे में, तो उनको हम आगे continue है, वो करने वाले हैं, देखो अभी तक हमने राष्टरपति की जो और पाउर्स हैं, उनके बारे में डिसकस किया, राष्टरपति के पास क्या-क्या पाउर हैं, उनकी qualification है, कौन-कौन से आर्टिक में उनके लिए क्या-क्या प्रा इनकी commutation, तीसरी होती है, remission, जिसे हम परिहार बोलते हैं हिंदी में, फिर चोती होती है, respite, जिसे हम वीराम और पांची होती है, लास्ट वो होती है, इनकी प्रति प्रविलंबन, क्या है इनके बारे में एक-एक हम्या पे डिसकस करने वाले हैं, काफी important ये power हो जाती हैं, UPSA ने कई बार इंपे इर्द गिर्दाएं, इधर उदर से भी question है, वो पूचे हैं, एक सेकिन, हाँ, देखो सबसे पहली बात तो आपको ये धान रखनी है, कि जो हमारा सविधान का article 72 है ना, वो राष्टरपती को ये power देता है, कि भी राष्टरपती एपनी pardon power का यूज है, वो कर सकते हैं, basically तीन parameter है इसके, एक तो ये है, कि Supreme Court का कोई verdict है, हम बात करें कि जो हमारी union government है, उसके विरूत कोई सी भी आदमी ने काम किया है, और उस सजा को अगर लब माफ करना हो, चमादान का काम हो, तो वो राष्टरपती कर सकते हैं, इसके साथ ही सेन्य अदालत इनिके जो court marsal अगर आउते हैं, इनके against भी अगर हमें चमादान की सकती का यूजकन है, तो वो राष्टरपती कर सकते हैं, और तीसरी बात देती है, कि जे दंड का सवरूप मर्तु दंडो, मतलब कि किसी आदमी को फासिक सजा, यानिकि मर्तु दंड सुनाया गया हो court के द complete pardon के नाम से भी से जाना जाता है, यनिकि छमाद, यनिकि जो भी आपने crime किया ना, उसको पूरी तरीके से माफ कर दिया गया है, जैसे कि एमालोगी किसी भी आदमी को उसने करवी बिचोरी कियो एमालो, और उसको कोई भी दंड दिया गया हो, और अगर राष्ट अपती उ उसके ओपर कोई भी आरो, प्रतारो पूछने है, यनिकि सब खतम हो गया, इसके आप में दूसरी हाँ पर आती है, वो आती है, commutation, यनिकि लगू करन, तो कोई यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, थोड़ा word पर बड़े focus करना, लगू करन या commutation का मतलब ही होता है, कि लोकिया तो उमरकेद में तब दिल कर दिया जाएगा, या फिर यह है कि उमरकेद के थ्रूस को जैसे कि इस नॉर्मल जेल दे दी जाएगी, इस तरह के से convert करना है, ठीक है, यह तो है लगू करन, इसके बाद में आती है, परिहार, परिहार यह नहीं की remission, देको remission का जो दंड का नेचर था ना, जैसे कि मर्त्यू दंड दिया गया है, तो उस नेचर को ही actually कर, मर्त्यू दंड तो जैको इसमें तो लह हो ही नहीं सकती है, परिहार, बाकी और cases में हो सकती है, मतलब जो नेचर है, उसको कम कर दिया जाएगा, जैसे कि किसी को यह मानलों कि 10 साल की कठोर का रवास की सजा सुनेगी है, कि आपको 10 साल से सरम का रवास है, इसका मतलब ही हो जाएगा, परिहार अगर पावर यूज की जाती है, तो उसको 5 साल की कठोर का रवास हो जाएगी, 2 साल की हो जाएगी, 1 साल की, यानि कि उसकी सजा का नेचर क्या था, कठोर का तो इन दोनों में basic difference ही है, एक बार आपको फिर उता देता हूं, लगू करण में यह होता है कि जो nature है ना, कि दंड का जो सवरूप है, उसको कम कर दिया जाता है, जैसे कि मर्त्यू दंड है, तो उसको कठोर कारवास में, या फिर normal jail में उसको तब्दिल कर दिया जाता है, आपको normal jail में डाल दिया जाएगा, दो मीने, पांस मीने से, इस तरीके से, फिर आता है विराम, respite, विराम का क्या मतलब है, इसका देखो यह MLE, कि जो भी दोस है, जिस भी आदमी ने कोई क्राम की है ना, उसकी सजा को कम किया जा रहा है, उस पर थोड़ा विराम दिया जा जाता है, वो होती है विराम या respite, या फिर हम बात करें कि कोई woman है, उसको सजा सुना दी गी है jail में, और जब की वो pregnant है, तो उसको सजा में छूट दी जाती है, तो वो होती है विराम, तो यह आपको धान में रखना है, कि कुछ special case में, उनकी सजा को कम कर दिया जाता है, त जाता है, कि भाई, जो भी आपको सजा सुना या ना, इस पर temporary local कर जाएगी, इन्हें एक तरह के साब होचा तो कि suspend type की, कि थोड़े time के लिए hold कर गया जा सकता है, जैसे कि यह मान लो कि, हाँ, कि हाई court ने किसी भी आदमी को फांसी किसा सुना दी, अब यह तो यह नहीं कि आज अगर फांसी किसा सुना यह, तो उसको आज ही फांसी किसा सुना दे दी जाएगी, उस आदमी को कुछ time तो दिया जाए ना, ताकि वो जो भी मतलब यह आचना वगरा है, राश्टरब्दी के पास, यह राज जेपाल वगरा के पास, उस यह आचना को लेके जासके, प उसके ओपर थोड़ा temporary रोख है, वो लगा दी जाती है, तो यह चीज आपको धान में रखनी है, अब हम देखते हैं हमारे राज जेपाल के संदरब में, कि भाई राज जेपाल है, गवर्णर है, इनके पास क्या पावर है, देखो गवर्णर को वैसे article 161 के तैत यह पावर के लिए, एक तो देखो, राज जेपाल है ना, जो भी सेन अदालत, यहनी कि जो court martial अगरा हुआ हुआ है, उसकी सजा के अंदर कोई भी अंगूली नहीं कर सकता, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि defense का जो मामला है, वो central government के अंतरगाता है, यहनी कि defense समंदी जो भी कुछ है, तो उस पे देखे जाए तो राश्टर अपती कुछ कर सकता है, राज जेपाल के हाथ में नहीं है, क्योंकि राज जेपाल तो state के अंदर का scene है, तो इसलिए यह ध्यान रकना कि सेन ने अदालत से कोई भी सजा सुनाई गी है किसी को, तो उस पे राज जेपाल कुछ नहीं क राज जेपाल उसमें अस्तक्सिप करी नहीं सकते हैं, इसके बाद में एक ही है, किसी भी आदमी को मर्तुरन दे दिया गया है, फांसिक सजा यह नहीं किसी बात हम करे तो, अब देखो फांसिक सजा अगर complete माफ करनी है, वर्ड पे फोकस करना, pardon power की बात करा हूं में यहाँ pardon में क्या होता है, सजा को completely माफ कर दे जाता है, मतलब 0 हो गई वो, अब अगर किसी भी इन्जान को फांसिक सजा दी गई है, और उसको completely माफ या pardon करना है, तो वो power के ओर और के ओर राश्टरपती के पास ही है, राजय अपाल क्या कर सकता है, राजय अपाल बस इतना कर सकता है, कि भई फांसिक सजा है, तो उसको उमर के एद में तब्दिल कर दे, या उमर को मतलब कोई भी कारावास वगराम में करनोर कर दे, इस तरीके से, complete उसको माफी power राजय अपाल के पास नहीं है, तो यह आपको धान रखने कि दो power है, वो actually राजय अपाल को नहीं होती, बा पावर केवल और केवल किसके पास होगी, राश्टरपती के पास होगी, बाकि किसी के पास और वो पावर है, वो नहीं होने वाली है, तो यह चीज आपको अच्छे तरीके से clear है, वो रखनी है, और दूसरी बात हाँ, एक एफेक्ट है, हमने discuss भी कर लिया होगा, कि जो यह पारडन पावर है, राश्टरपती की, यह एक्चुली राश्टरपती की कार्यकरी पावर, यहनिकी एक्जुटिव पावर है, यह आपको धान में रखना है, UPSC के वारे में भी पूछा वो सकती है, हाँ, अब देखो हम एक case है, थोड़ा सा वो discuss करते हैं, और उसके कुछ point discuss करते हैं, जो कि आपको वैसे साथ, लक्षमिकान्त में मतलब कैम ही मिलेंगे step की चीजें, तो बता देता हूं आपको, एक case था, कहर सिंग वर्सेज, यूनियन, ठीक है, यह था 1989 का case है, यह case रटना नहीं, आपको बस में इसके आपको मतलब Supreme Court की क्या-क्या verdict थे, वो helpful हो सकते हैं, लक्षमिकान्त का बाकी जो भी issues हैं उनको समझने के लिए, देखो, एक्चुली केर सिंग वर्सेज, जो यह संग का case था, यूनियन का, इसमें यह बात, राश्टर पती मिलने के जिद नहीं कर सकता, कि राश्टर पती के सामने मेरे को physically present किया जाए, या फिर म मोखिकली उनसे बात करना चाहता हूँ, face to face, इस तरीके कि वो जिद नहीं कर सकता, यह allow नहीं है, जैसे कोई से आदमी को फांसिक सिज़ा दे दी, और वो कहा रहा है कि नहीं में राश्टर पती से मिलूँगा, वग्यरा वग्यरा, ऐसी जिद वो नहीं कर सकता, इसके आप करते हैं, बाकी यह बात बिल्कुल सही है, कि राश्टर पती इस संब्ध में अगर कोई भी decision लेता है, as a neutral होके, तो वो सौतंतर है, मतलब उनके ओपर कोई भी pressure नहीं डाला जकता, इस चीज़ गे लिए, तो यह चीज़ आपको धान में रखनी है, इसके बाद में बात यह क्याती है, कि राश्टर पती अगर pardon की जो power है, इसका यूज कर रहा है, और कोई भी decision ले रहा है, तो उसे normally judiciary के सामने challenge नहीं क्या ज़कता, हाँ, जबगी एक थोड़ा exception है इसमें, एक 1980 में case हुआ था, जिसका नाम था, मारूराम case, बस आपको थोड़ा बता रहा हूँ हू इन्हें कोई इच्छा लालच वगर ऐसा कुछ नहीं हो, अगर वो ऐसा किसी के suddenly अपना खुद का decision नहीं ले रहे हैं, किसी के pressure में ले रहे हैं, या फिर उनका source नहीं कुछ और एंगल है, वो boost वगरा पैसे कुछ भी research ले रहे हैं, इस type का, उस condition में judiciary को challenge किया जा सकता है, बलब नॉर्मल अगर वो decision ले रहे हैं, तो free हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर वो कहीं न कहीं उनका angle गलत है, या फिर वो पक्स पात कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा issues है, उस case में राजय पाल किया, Supreme Court में actually इसको challenge है, वो क्या जा सकता है, तो ये चीज आपको धान में review कर सकता है, वसे मतलब कि उसे कोई ऐसा proof मिल गया, कि भी राश्ट पते हैं, धान्दलेबाजी की है, या कुछ न कुछ लालस के चकन में किया है, या कोई न कोई प्रेशर में ऐसा काम किया है, तो उस condition में इसका मतलब जूड़ी से रहे है, वो review कर सकती है, या उसको वाप union state एक अपता 2013 का case है, इस case में देखो Supreme Court ने ये कहा, कि अगर भाई, राश्टर पती और राज्यपाल के पास कोई भी सजा वाला आदमी जाता है, मलब कि उसने अपनी याची का दायर की है, कि भाई आप मारी सजा कम कीजिये, माफ कीजिये वगरा जो भी है, और उस case में अ नयाले के पास ये पावर है, कि वो उस सजा को कम कर सकता है, या फिर उसका लगुकरन कर सकता है, ये चीज आपको धान में रखनी है, मतलब कि राश्टर पती और राज्यपाल के पास याची का गई है, दया याची का, कि भाई आप सजा माफ वगरा जो भी कुछ कीजिये, और राश्टर पती और राज्यपाल कोई भी एक्सन नहीं ले रहे है, कोई रिजन नहीं है वेलिड कि भाई इस जैसे मैं लेट हो रहा हूँ, थोड़ा मैं काम में बिजी कुछ भी हो, तो उस कैसेज में नयाले के पास ये पावर होती है, कि वो खुद उस आदमी की सजा क आपको कम कर सकता है, या फिर उसका लगवरण कर सकता है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, अब देखो एक अध्यादेश वाली पावर हमने डिसकस नहीं की थी, जो वैसे तो एक्जेगुटिव में थी, बट ये इंपोर्टेंट इस लिए उसको हम देख लेते हैं, राष्टरपती के पास देखो जो अध्यादेश है, वो जारी किनने की पावर होती है, और ये होता है आर्टिकल 123 के तैस, 123, आर्टिकल 123 के तैस राष्टरपती है, वो अध्यादेश जारी करते हैं, अब पहली बात तो है कि अध्यादेश किस पे जारी किया जा सकता है, अ अले यह पड़ते हैं, अध्यादेश जारी करने की खाली, जो condition ही है, यह तो दोनों ही session नहीं चल लहा हो, यह फिर दोनों में से एक session नहीं चल लहा हो, क्यों? देखो बात ऐसी है, आपको पता है कोई भी अगर कानून बनाना होता है न, तो लोकसभा और राजेसभा दोनों क जरूरी है, जैसे कि आपको पता है, लास्ट एर बात आई थी, ट्रिपल तलाक पे, तीन तलाक वाला मुद्धा था, तो उस पे अध्यादेश लाया गया था, क्योंकि मामला सेट नहीं हो रहा था इसलिए, तो यहनि कि ऐसा issue हो कि जिस पे कानून बनाना जरूरी हो, और उ उसका एक time period होता है, वो उसी time period तक valid होता है, इसके बाद में अपने आप खतम हो जाता है, ऐसी इसकी कुछ condition होती है, तो सबसे पहले हम time period की बात करते हैं, देखो आपको पता होगा, कि कम से कम Parliament, कौन्चूस में परावधान किया गया है, कि परावधान की एक साल में दो से तो Parliament का compulsory ही है, होना ही होना चाहिए, ठीक है, जो विसे तो इंडिया में 3 कौन से होते हैं, एक तो होता है budget, एक summer और एक winter, इस तरह के से 3 होते हैं, और constitution में परावधान क्या किया गया है, कि कम से कम 2 तो होनी चाहिए, बाकि आप 5-6 चाहिए जितनी मर्जी आप कर सकते हो, कोई नहीं रोकने वाला आपको, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, अब यानि कि 2 सेसनों के 20 में कितने time period होता है, 6 मीने का, तो अध्यादेश की वैसे power होती है, होती है 6 मीने, बढ़ आपको अगर UPS में पुछा जाए कि complete power अध्यादेश का कितना time period होता है, मतलब क अध्यादेश कब तक valid होता है, तो अध्यादेश 6 मीने तक तो ही है, इसके बाद में सेसन स्टार्ट हो जाएगा, आपको पता करना ही पड़ेगा, at any cost संसद में, और अगर सेसन स्टार्ट हो रहा है, तो उसमें भी 6 week का time दिया जाता है, क्योंकि ये दुरू थोटी कि सेस 6 मीने 6 week, तो ये आपको धान में रखना है, कि एक अध्यादेश है, वो maximum 6 मीने और 6 week तक ही चल सकता है, इसके बाद में वो अपने आप खतम हो जाएगा, या तो उसको आपको दूबार ऐसी विदेख हो गर अबना के कानून बना दो, नहीं वो 0 हो जाएगा, ये मैंने बात है, यहां पर सार बता दिया है, अगर देखो चाहे संसल, तो उसको पहले भी 6 मीने से पहले भी खतम कर सकती है, बट वो डिपेंड करता है पारलामेंट में, तो ये आपको ऐसे फेक्ट है, हाँ, 1970 में केस हुआ था, जिसका नाम था कपूर केस, या कपूर वाद हिंद लेके आ रहा है, तो उस कंडिशन में राश्टर पती के जो जारी करने की जो पावर है ना, इसको सिमीत किया जा सकता है, या इस पर लिमिट लगाए जा सकती है, या फिर इस पर रिवू या इसका आप जांच है वगरा की जा सकती है, तो ये फेक्ट आपको ध्यान में जास्टर पती है, कोई भी छेतर में अनुसुची छेतर को गुसित कर सकता है, इनिकि siedul led area को declare कर सकता है, और अगर वहाँ प्रसाशन के लिए वहां की जो local community है, उनको rights में जै सकता है, जासके north में आपको बता है कि वहाँ पे जो travel area है वहाँ पे उनके लिए अलग से body बनाई जाती है जो खुद गोई government करती है तो इस तरीके के वहाँ पे power है वो दी जा सकती है ऐसा इसलिए क्या गया है कि वह travel area है उनके right को protect किया जासके उनका जो culture है इनको सब को संभाल के रखा जासके इससे के साथ एगर हम बात करें तो लक्सेदीव हुआ दादर नगर हवेली अर्णमान निकोबार दीव सुमुआ है यहाँ पे भी राष्टर दिया आपको बता है कि परसासन के लिए guidelines वगरा जारी कर सकता है यह वगरा point हमने कर दिसकस के थे इसके बाद में जैसे कि कुछ special area है सकरी आपको सारे रटने नहीं अब बता रहा हूं बस knowledge के लिए जैसे कि महराष्टर में एक area है विधर्ब इसके साथ गुजरात में सोराष्टर वाला area जहां पर नरबदा रिवर पर जो कैनल वगरा वो बनेगी है काफी न्यूज में भी था सोराष्टर और इसे के साथ यह अंधरा प्रदेश है इन वाले area है कि राष्टर पती वहां के area के development के लिए क्योंकि जो महराष्टर में विधर्ब है सोराष्टर है यह area के काफी पिछड़े हैं तो इन area के development के लिए राष्टर पती special कानून बना सकता है और राज्यपाल को special power दे सकता है कि भाई सब आप इनके लिए वगरा काम कीजिए तो इस तके के छूट यहां पर दी गी है और आपको पता है कि ऐसे ही North East के area में special power है वो दीगी है राष्टर पती और राज्यपाल दोनों को तो यह आपको फिर्गधान में रखनी है इसी के साथ ही एक article है वो है 341 Article 341 यह कहता है कि कोई भी जाती विशेश है यहनी कोई भी कास्ट वगर है उसको scheduled area में या scheduled शुची में डाला जा सकता है इसकी जो power है वो राष्टर पती के पास होगी क्या है? Article 341 यह कहता है कि किसी भी जाती विशेज को अगर अनुसुची जाती की लिस्ट में डालना है तो उसकी पाऊर राष्टपती के पास होगी इसी तरिके से अगर अनुसुची जन जाती है, निकि Sedule Tribe है, उसको भी अगर लिस्ट में डालना है तो वो power होती है आर्टिकल 342 के तैत, इनि기ि scheduled cast है इसके लिए तो आर्टिकल 341 और scheduled tribe अगर declare के नहीं है तो उसकी power है 342 के तैत राष्टेपती के पास हुआँ अगर scheduled tribe गोसित करनी है scheduled मलब जो cast गोसित करनी है उस case में राष्टेपती राजयपाल से promise कर लेता है क्योंकि राश्टरपती को राजयपाल से promise करने पर चीज़ों का पता चल जाता है कि भई, ground level पर क्या scene है वो चल रहा है तो इस तरीके से आपको ये चीज़े धान में रखनी है कुल मिला के हम ऐसा कह सकते हैं कि राश्टरपती है न वो schedule 5th और schedule 6th इन दोनों को मिला के आदिवासी area या अनुसुचित area है वो declare कर सकता है तो यहां पर ये सारे articles जो मोटी मोटी में आपको सारे cover करवा दी है हाँ अब बाकी हमने veto power वगरा वो तो हमने discuss कर ली थी अब देखो important बात आती है राश्टरपती की आपात कर लेन सकती है तो जो आपात कर लेन सकती है निए कि emergency का जो provision है न उनकों कल discuss करने वाले हैं हो सकता है कि आज ही उनिवे एक लेक्चर आ जाएगा तो thank you thank you very much for all discussion